अभी तक सीट शेरिंग पर सहमती नहीं बना पा रहा है आला कि अभी भी बातचीत जारी है सूत्रों के मताबिक RGD कॉंग्रस के बीच कटेहार, उनिया, सासाराम और अंगाबाद, भागलपूर, लोगसभा सीट पर खीशतान चल रही है RGD कॉंग्रस को 8 सीटे देने को तयार है, सूत्रों के मताबिक कॉंग्रस 9 सीट और 1 माफिक सीट मिलने पर मान सकती है हाला कि कुछ सीटे ऐसी हैं जहां पर RGD की ओर से पहले ही कैनिडेट्स का अनाउस्मिंट कर दिया गया है बिना कॉंग्रस के साथ विचार विमर्ष किये बिना सीट शेरिंग का फॉर्मूला तैं हुए और ऐसे में इस बात की अशंका जताई जा रही है कि अगर यही हालत रही तो कॉंग्रस और RGD हो सकता है कि अकेले अकेले शुनावी मैदान में भी उतरते हुए दिखाई दें क्योंकि 12 सीटों की मांगी गई थी कॉंग्रस की ओर से जो कि 6 रह गई थी RGD की ओर से अप्रूब की जानी थी 6 सीटे देने को RGD तयार हो गई थी लेकिन उसमें भी पूनिया सीट अब क्यूंकि RGD ने अपना कैंडिट वहां से उतार दिया है बीम भार्ती को उतारा गया है ऐसे में अब महस 5 सीटे बची है एके करके लालू प्रसाद यादों की पार्टी RGD अपने कैंडिट उतारती जा रही है के केंडिट्स का अनाउस्मेंट करती जा रही है लेकिन सीट चैनी का फामूला नहीं तैं हुआ RGD और कॉंग्रस के बीच तनाव बना हुआ है और इस बीच सूत्रों के हवाले से खबर यह है कि लालू प्रसाद यादों ने कटेहार लोग सभा सीट कॉंग्रस के तारिक अनवर को देने की हामी भर दी है पेच पूनिया पर फसा हुआ है लालू प्रसाद यादों पूनिया की बजाए पपू यादों को मधे पूरा देना चाहते है जबकि कॉंग्रस पप्पु यादव को पूनिया सीट से चुनावी मैदान में उतारना चाहती है। एक्टरस बेटी नेहा शर्मा के लिए कॉंग्रस से टिकेट चाहते है। जनता को लुभाने की कोहिश करेंगे आप ये समझ सकते हैं। और वहीं ब्यार में महागडबंदन में सीट बटवारे से पहले आरजएडी ने अपने उमीदवारों को सिंबल देना शुरू कर दिया है। ब्यार में आरजएडी और कॉंग्रस के बीच पूनिया सीट पर बटवाद बरता चला जा रहा है। खबर है कि विधायक बीमा भारती को पूनिया से चुनाव लड़ाने के फैसले से कॉंग्रस नाराज है। तो रुपॉल से लगातार चुनाव लड़ती रही है और जीत भी रही है। लेकिन अब वो लोकसभा चुनाव के लिए अपनी किस्मत आजमाई भी। अपने पुरॉने घर में आपस हमागे हैं और अप जो है कि स्थफा दिये हैं। हमारे जो नेता जो लालू परसाद जी हैं, तेस्वी जी हैं, पुर्मुक मंत्री रावरी देवी हैं, शभी का आदेश होगा, उनका पालन करेंगे और टिकट मिलेगा तो लरेंगे जोगे। दूहजार इस्वी से लगातार अभी धायक से जीतते आ रहे हैं, रुपोली से, और मुका मिलेगा तो लोग सभासे मजू की साथ, पुर्मुक से हम जीतेंगे। और वहीं बुदवार को पपु यादव ने कॉंग्रस का दावन थाम लिया है, पपु यादव ने अपनी जन अधिकार पार्टी का विले कॉंग्रस में कर दिया, वो पुनिया से चुनाव लड़ना चाहते हैं, बीमा भारती के आरजेडी में शामल होने के बाद पपु य लड़ेंगे तो पुनिया सीट से ही लड़ेंगे, वहीं आरजेडी, वीमा भारती को उतार रही है, फेस ओफ वारी सिती भी होगी, लेकिन ऐसे में देखना होगा कि पुनिया सीट पर कैसे सहमती बनीगी और उदर सीट बटवारे को लेकर कॉंगरूस नेताओं में नाराजगी देखी जा रही है, बिना सीट बटवारे के आरजेडी ने सिंबल देना शुरू करतिया है, जिससे कॉंगरूस के नेताओं में भारी नाराजगी है कॉंग्रिस की पूर्वसांसद और राजेपाल निखिल कुमार और अंगाबाद से चुनाव लड़ने के ये तयार है लेकिन लालू यादो ने बिना सीट वटवारे के अपना उमीदवार गोशित कर दिया है और सिंबल भी दे दिया है कॉंग्रिस निखिल यादो को चुनावी मैदान में उतार दिया है ऐसे में सवाल ये है कि क्या एक और सीट पर ये सियासी घमासान है वो देखने को मिलेगा क्या आरजेडी कॉंग्रिस में कई सीटों पर ऐसा होगा कि रार रहेगी एनिया गडबनन की गाठे उलजी उलजी से दिखाई दे रहे है बिहार में महराष्ट में गडबनन के भी सीट शेरिंग का फॉर्मूला अब तक तैं नहीं हो पाया है लेकिन पार्टियों ने अपने उमीदवारों का ऐलान करना शुरू कर दिया है बिहार में सीट शेरिंग पर पेंच आपको याद हो तो ये बिहार है जहांके नितीश कुमार ने इंडिया गडबनन के लिए अलग जगाई थी विपक्षी एक्ता को मजबूत कर सीट दर सीट बीजेपी को घेरने की तैयारी होई थी लेकिन नितीश कुमार क्या गए? इंडिया गडबनन के बुरे दिन शुरू हो गए अब आलम ये है कि बिना सीट शेरिंग का एलान हुए ही राश्ट्रिय जनता दल टेकटों का बटवारा कर रही है आरजेडी ने जिन सीटों पर अपने प्रत्याशियों का एलान किया है उसकी लिस्ट आपको आगे दिखाएंगे अब ही आरजेडी कॉंग्रेस के बीच फसे पेंच को देखिए बिहार में इंडिया गढ़बंधन का क्या होगा सूत्रों के हवाले से खबर है कि आरजेडी कॉंग्रेस को 8 सीटे देने को तयार है लेकिन दोनों के बीच सहमती के तार अब तक नहीं जुड़ पाए है हाला कि सूत्रों के मुताबिक लालू और तेजस्वी के संपर्क में है कॉंग्रेस लेकिन इस संपर्क से सहमती के गुणजाईश कितनी बने गी जब बिना फामूले के एलान के ही आरजेडी अपने लिस्ट फाइनल कर रही है ताजा लिस्ट के मुताबिक लालू यादो अपनी दोनों बेटियों मीसा भारती और रोहनी आचारे को लोक सभा का टिकट दे दिया है मीसा भारती पाटली पुत्र सीट से लड़ेंगी चुनाओ जबकि रोहनी आचारे छपरा से चुनाओ लड़ेंगी दोनों बेटियों के आलाबा आरजेडी ने ओजियार पूर से आलोक मेहता का टिकट फाइनल कर दिया है बाका से जयप्रकाश नारायन को टिकट दिया है बकसर से सुधाकर सिंग को मैदान में उतारा है और जहानाबाद से सुरेंदर यादो आरजेडी के प्रत्याशी होंगे बिहार में इंडिया गटबंधन में शामिल दल एक पेज पर नहीं है दो दिन पहले का घटना क्रम पूरी कहानी बया करता है तब कहा गया के आरजेडी कॉंग्रेस को साथ से ज़्यादा सीटें देने के लिए तयार नहीं थी दूसरी तरब कॉंग्रेस कम से कम नौ सीटों के डिमांड कर रही थी सूत्रों के मुदाबिक 17 मार्च के मुंबाई की रैली के बाग तेजस्वी यादो और केसी वेडू गोपाल की बैठक होई थी बैठक में तेजस्वी ने कॉंग्रेस को आठ लोक सभा सीटें देने का प्रस्ताव दिया इस पर वेडू गोपाल ने कम से कम 9 सीटें देने की डिमांड की केसी वेडू गोपाल का तर्ग था कि 2019 में कॉंग्रेस 9 सीटों पर लड़ी थी 2019 में कॉंग्रेस एक सीट जीती भी और RJD का खाता भी नहीं खुला हलाकि मुंबई से लोटने के बाद RGD ने अपना ओफर वापस ले लिया और दिल्ली में RGD ने कॉंग्रेस को 8 से घटा कर 6 सीटें देने का प्रसाव दिया और अब कहा जा रहा है कि RGD कॉंग्रेस को 8 सीटें देने को तयार है और इस बीच लालू यादों ने सीटों के बटवारे से पहले पार्टी का सिंबल बांटना शुरू कर दिया है बिहार में लालू कैसे कॉंग्रेस के साथ खेल कर रहे हैं अब ज़रा वो भी समझे लालू ने गया सीट से कुमार सर्वजीत को सिंबल दे दिया है अब है कुश्वाह को औरंगाबाद से प्रत्याशी बनाया है विनोध यादों को नवादा से आरजेडी का सिंबल मिला है तो बिहार में विपक्ष का सीट शेरिंग फर्मूला बनने से पहले बिगड़ता दिखाई दे रहा है और बिहार ही क्यों पश्व मंगाल से लेकर महराश्य थक इंडिया गठवंधन की गांठें इतनी उलज गई है कि समय रहते सोलजती नहीं देख रहे है चुनाव से जोड़ी बड़ी खबर इस वक्त आ रही है सूत्रों के मताबिक बीजेपी केंद्री चुनाव समीती का यूपी की कई सीटों पर नए चेहरों को उतारने का फैसला खाजियाबाद से अतुलगर्ग, पिली भीद से जितिन प्रसाद, हात्रत से अनुप वालमी की, सहरनपूर से रागो लखनपाल, अलीगर्द से सतीश गौतम को अमिद्वार घोशित किया जा सकता है बीजेपी का ये एक एहम फैसला आधिकारिक तोर पर जाहिर भी हो सकता है बीजेपी की केंद्री चुनाव समीती की बैठक हुई और उसमें कई एहम फैसल लिये गए हैं जिसमें यूपी में कई नए चेहरे उतारे जा सकते हैं पीली भीट से वरुन गांधी की जगे जितन प्रसाथ चुनावी मैदान में बीजेपी के टिकेट पर दिखाई दे सकते हैं की जगए भी खुन सकते हैं